आईरुएग पोस्ट में आपका स्वागत है आईए आज बात करते हैं आखों की द्रस्टी को ठीक करने के बारे में आखों की द्रस्टी यानि आईसाइट सरदर्द, चिंता, मानसिक तनाव और बढ़ती उम्र के साथ कमजोर होती है आखों की द्रस्टी कमजोर होने लगे तो तुरंद चश्मा नहीं ले आखों को आराम दे और घरेलू उपाय से इसे दूर करने का प्रयास करें इसके लिए आप ये उपाय कर सकते हैं फूल गोवी, फूल गोवी का रस पीने से आखों की कमजोरी दूर होती है इसका थोड़ी मात्रा में सेवन करें परवल, परवल की सबजी खाये यहां आखों की लिए अच्छी होती है आवला, आखों में थकान मैसूस हो रही हो, अधिक कार्य और तनाव से ऐसा हो रहा हो तो आवले का रस पानी में मिला कर चार-पांच दिनों तक सुबह शाम पिये आखों की थकान दूर होगी प्याज, प्याज का रस आखों के लिए बड़ा उप्युक तिलाज है इसके निरंतर प्रियोक से आखों की द्रश्टी बढ़ती है यह धुंदलापन, नाखुना, मोतिया बिंद में बड़ा लाबदायक होता है आखों के लिए प्याज एक रामबान औशदी है दूद, दूद कई प्रकार के रोगों में लाबदायक होता है आखों की रोश्णी के लिए ताजे दूद को बिना गर्म किये मिश्री या शहद और भीगी हुई किश्मिश का पानी मिला कर एक या दो महिने तक पिये जल्दी लाब मिलेगा गाजर गाजर और पालक का रस बराबर मात्रा में मिला कर पिये आखों की द्रश्टी सुधरेगी गेहूं गेहूं के पौधे का रस पीने से आखों की रोश्णी बढ़ती है गेहूं का पौधा आप घर में किसी गमले में थोड़ी मात्रा में गेहूं डाल कर उगा सकते हैं इसका ताजरस बना कर पिये आपको लाब मिलेगा सरसो का तेल पैरों के तलवों की सरसो के तेल से मालिश करने से भी इसमें बड़ा लाब मिलता है तो यहाँ था आयूरुद पोस्ट में आज का नुस्का इसी तरह बने रहे हमारे साथ और हमारे चैनल को लाइक, शेर और सबस्क्राइब करिए और पाईए ऐसी धेर सारी और जानकारी सवाल पूछने के लिए सबस्क्राइब करने के बाद कमेंट बॉक्स में सवाल पूछिए हम आपको उसका जवाब देंगे